Hello everyone, welcome back to your favorite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत बेहतरीन कुछ कर सके। कोने से आने का कारण क्या था कि ब्यूटी खत्म हो गई, मतलब कोने से अगली क्लास में आना है भैया, ये तो अपना फिक्स हो गया है, ठीक है। कोने से आने का मतलब और क्या समझ में आया कि कोई नई चीज अपन लोग शुरू करने वाले हैं, ठीक है। तो नई चीज क्या है, आर्थ्रोपोडा के बाद कौन सा फाइलम बचा है? अब अपने पास सिर्फ दो नॉन कॉर्डेटा के फाइलम बचे, mollusca और इकाइनोडर्मेटा, फिर नॉन कॉर्डेटा खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो अब मुझे बताओ आज अपने को क्या पढ़ना है? आज अपने को पढ़ना है mollusca, ठीक है। ओके, शुरू करें। इसमें बहुत सारे कैरेक्टर्स ऐसे हैं जो ज्यादा डेवलप्ड नहीं हैं, पर बहुत सारे ऐसे कैरेक्टर हैं जो डेवलप्ड हैं, ठीक है। तो उन डेवलप्ड कैरेक्टर्स के आधार पर हम लोग इन्हें आर्थ्रोपोड्स के बाद रखते हैं। आज उन्हीं कैरेक्टर्स के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। सो let get started, बिना देर किए चलो शुरू करें। ये एक स्नेल का डायग्राम है। This is the shell, this is the visceral hump, this is the antenna and the eyes, ठीक है। शेल आजकल जो है बरसात जब थी थोड़ी दिन पहले पहले तो इधर उधर चलते फिरते दिख जाते थे, और शेल वेल शंख वंख सब इसी के अंदर आते हैं, ठीक है। तो देर किए बिना अब हम लोग शुरू करते हैं mollusca, ठीक है। ये आर्थ्रोपोड के बाद सेकेंड लार्जेस्ट फाइलम है, ठीक है। ये आर्थ्रोपोड के बाद सेकेंड लार्जेस्ट फाइलम है, ये चीज अपने दिमाग में घुसा लो, ठीक है। So it is the second largest phylum after the Arthropoda. Highlighter he select है, बूटी के बाद इसका असर उतरा नहीं है अभी, ठीक है। अब बूटी लेंगे असर तो होगा ही, ठीक है। तो सेकेंड लार्जेस्ट फाइलम है आर्थ्रोपोड के बाद। हम लोग जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स से ही शुरू करते हैं। अपनी यूएसबी यही है कि हम कहीं से उठा के कुछ भी नहीं पढ़ने लगते, हमें सबसे पहले जानना पड़ता है भैया जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। क्या है जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स? ये मराइन हो सकते हैं, या मैं तो ये कहूँ कि ये मराइन बहुत सारे जो होते हैं, मतलब ऑलमोस्ट हर स्पीशीज जो है इनकी मराइन है, पर कुछ फॉर्म्स ऐसे हैं जैसे कि यूनियो, जिन्हें हम फ्रेश वाटर मजल्स कहते भी हैं। स्नेल्स की बात करें, स्नेल पानी में भी रह सकते हैं और लैंड में भी रह सकते हैं। तो इनका अगर हैबिटेट बात करें तो ये एक्वेटिक और टेरेस्ट्रियल दोनों हो सकते हैं। एक्वेटिक में हम लोग मराइन हो सकते हैं, फ्रेश वाटर भी हो सकते हैं। मराइन में ऑक्टोपस है, फ्रेश वाटर में Unio which is called as fresh water mussel, and terrestrial मतलब लैंड में रहने वाले भी कहला सकते हैं। दूसरी बात यह है कि अगर हम किसी मोलस्क के बारे में बात करते हैं तो हमारे मन में सीधी सी एक इमेज जो है वो गूंजनी लगती है और वो इमेज है ये, ठीक है। तो हमेशा हमारे मन में एक ही इमेज घूमती है और वो है ये वाली इमेज कि ये एक शेल है, एक स्नेल, स्नेल है और स्नेल के ऊपर शेल है, ठीक है। और सही भी बात है, यही तो होते हैं मोलस्क कि उनमें शेल होता है, पर जरूरी नहीं है कि सबके पास शेल हो, किन्हीं के पास एक्सटर्नल शेल होता है, किसी के पास इंटरनल शेल होता है, ठीक है। सो, अ, मोलस्क की स्टडी को हम लोग कहते हैं मलाकोलॉजी, ठीक है। मोलस्क की स्टडी को हम लोग कहते हैं मलाकोलॉजी, ठीक है। और मोलस्क के ऊपर जो शेल बनते हैं, जिन्हें आप सीप कहते हैं, शंख कहते हैं, जो मन करे वो कह सकते हैं, उसे आप कहते हैं conchology. Why it is called as conchology बच्चों? Because the shell is made up of calcium carbonate. मेरी बात समझे आप? Why it is called as conchology? Because shell is made up of made up of calcium carbonate. So the study of mollusca is called as malacology and the study of shell is called as conchology. ठीक है। Now let's talk about the symmetry. ठीक है, सिमेट्री में थोड़ा सा बिल्कुल लोचा है, ठीक है। लोचा क्या है कि mollusca की बहुत सारी क्लासेस हैं, करीब सात क्लासेस हैं, छह से सात क्लासेस हैं इनकी। ये छह से जो सात जो क्लास है, छह क्लासेस हैं, इनमें एक क्लास होती है भैया गैस्ट्रोपोडा, मेरे लाल ध्यान से समझो, इनकी एक क्लास होती है गैस्ट्रोपोडा, ठीक है। गैस्ट्रोपोडा जो होते हैं इनमें थोड़ा सा लोचा क्या है वो समझे। क्लास हम लोग अलग से भी बात करेंगे, पर अगर कोई बीच में एक्सेप्शन आ जाता है तो उसको पढ़ना भी तो जरूरी है कि नहीं है, कि छोड़ दोगे उसको? भाई एक्सेप्शन बायो है तो एक्सेप्शन तो केमिस्ट्री और बायो सब्जेक्ट ही ऐसे हैं कि एक पढ़ने जाते चार एक्सेप्शन अलग खड़े रहते हैं, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि मोलस्क की सिमेट्री क्या है भैया, समझो बात को, अगर आपसे सीधी सीधी बात की जाए कि मोलस्क की सिमेट्री क्या है तो आप सीधे बोलना बायलेटरल। अगर ज्यादा कोई चूचा करे तब उसको ये बात बताना। गैस्ट्रोपोडा जो होता है ये नीट का क्वेश्चन हो सकता है, बिल्कुल इसको आप टिक कर सकते हैं, किसी भी हाईलाइटर पेन से हाईलाइट करिए। क्लास जो गैस्ट्रोपोडा है, ठीक है, अब समझना इनका जो एडल्ट रहता है, क्या मैं इस ब्यूटीफुल स्नेल को मिटा दूं, बताओ मुझे? हाँ मिटा देती हूँ, ठीक है, क्योंकि ऐसा स्नेल तो अपन ने पहले भी देखा था। क्लास जो गैस्ट्रोपोडा होता है, इस क्लास में जो इनका एडल्ट और लार्वा, ठीक है, इन दोनों में थोड़ा सा अंतर है, ठीक है, समझो। इनका जो एडल्ट होता है, ठीक है, इसके अंदर एप्पल स्नेल, पाइला वगैरह आते हैं, ठीक है। पाइला आप लोग, आप लोग अब स्कूल तो गए ही नहीं हो टेंथ के बाद अभी तक, तो कोई बात नहीं है, जब ट्वेल्थ में जाना तो देखना, ठीक है। तो एडल्ट और लार्वा इन दोनों में देखिए क्या होता है, क्या होता है देखेंगे। इनका जो एडल्ट होता है वो थोड़ा सा गड़बड़ है, वो होता है एसिमेट्रिकल, ठीक है। एडल्ट जो होता है, मतलब तुम सोचो कि बायलेटरल से सीधे ये एसिमेट्रिकल ही हो गए, मतलब रेडियल भी नहीं हुए। और लार्वा जो होता है वो होता है बायलेटरल सिमेट्रिकल, ठीक है, समझो बात को।
हमेशा आपकी ट्रू सिमेट्री कब बताई जाती है? जब आपका लार्वा और एडल्ट दोनों बायलेटरल सिमेट्री के हों। पर क्लास गैस्ट्रोपोडा और phylum mollusca में हुआ ये कि इसके जो एडल्ट मेंबर्स रहते हैं, कौन एडल्ट, ठीक है, जैसे पाइला का जो यंग वन रहता है, जो जवान आदमी रहता है, उसमें इनकी जो सिमेट्री है वो एसिमेट्रिकल हो जाती है और लार्वा जो है वो बायलेटरल सिमेट्रिकल होता है। ऐसा क्यों होता है? कायदे से एडल्ट को भी बायलेटरल सिमेट्रिकल होना चाहिए था ना, पर ऐसा क्यों नहीं होता? एक्चुअली होता ये है कि मैं इसके बारे में आप लोगों को थोड़ा सा बताऊंगी हुई। लार्वा जब एडल्ट में कन्वर्ट होता है, ध्यान से समझिए, लार्वा जब एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है तो इनमें होता है टॉर्जन मूवमेंट, ठीक है। किस कलर से लिखूं, तुम लोगों को कौन सा कलर पसंद है? पिंक से लिखती हूँ, पिंक मुझे अच्छा लगता है, ठीक है। तो इनके में होता है टॉर्जन, ठीक है। टॉर्जन एक मूवमेंट होता है जिसमें पूरी बॉडी घूम जाती है, ठीक है। Torsion is a movement in which whole body get moves, और इतनी मूव हो जाती है कि जो पीछे वाला एनस है वो माउथ के पास आ जाता है। समझो बात को, ये एक मूवमेंट है जिसमें पूरी बॉडी घूम जाती है और एनस जो है ना, जो उसको पीछे रहना चाहिए, वो माउथ के पास आ जाता है। अब माउथ और एनस ये दोनों जो है ना, पता है बच्चों, एक साथ साथ रहते हैं, ठीक है। अब ऐसे में तो समझ में नहीं आ रहा ना कि माउथ की जगह कौन सी थी और एनस की जगह कौन सी थी ना, तो आप समय अब ये गोल हो जाते हैं, बिल्कुल ऐसे गोल हो जाते हैं, तो ये दे लुक्स लाइक एप्पल, जैसे आप एप्पल खाते हैं ना वैसे दिखाई देते हैं, इसलिए इनके अंदर एप्पल स्लेन पाइला भी आते हैं। तो टॉरिजन की मूवमेंट की वजह से the anus comes at the area of mouth and they looks like a bunch और द राउंड स्ट्रक्चर. सो तो लार्वा सही साट रहता है, पर जैसे ही एडल्ट में कन्वर्ट होने वाले रहते हैं ये घूम जाते हैं, और जब जिसका दिमाग घूम जाता है तो सही जगह पे दिमाग नहीं है ना, तो अब एनस इनके माउथ के पास आ जाता है और इनकी सिमेट्री बिल्कुल गड़बड़ हो जाती है, रेडियल भी नहीं रह जाती, अब तो सीधे सिमेट्रिकल हो गई, ठीक है। नाउ सो बायलेटरल आपको समझ में आया, एसिमेट्रिकल कौन है? गैस्ट्रोपोडा मेंबर के ऑर्गेनिज्म, ठीक है। आगे बढ़े, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप लोग इसका। आगे बढ़ते हैं, देखिए ये ऑक्टोपस लगाया मैंने, हाइड्रो प्रोपल्शन मूवमेंट हो रहा है, इट इज लाइक दिस, ठीक है। जैसे जेट प्रोपल्शन होता है ना तो पीछे धुआं छोड़ते हैं, वैसे ऑक्टोपस ऐसे ऐसे मूव करते हैं और पीछे पानी छोड़ते जाते हैं। आ जाओ, जर्म लेयर ऑब्वियसली mollusca को आर्थ्रोपोडा के बाद रखा गया है, तो कारण ये है कि इनके पास वेल डेवलप्ड जर्म लेयर तो होगी ही, इस, इस बात से आप कभी भी मुकर नहीं सकते बच्चों, ठीक है। जर्म लेयर तो वेल डेवलप्ड होगी, कोई टेंशन ही नहीं है, ठीक है। तो ये they are triploblastic, ectoderm, endoderm, mesoderm, ठीक है। Organ system level of organisation है, इसमें भी कोई टेंशन नहीं। बॉडी वॉल, ठीक है, आप समझिएगा, body wall is only one layered, epidermis usually ciliated, covered by the calcareous shell, ठीक है। इसके बारे में भी हम लोग आगे पढ़ने भी वाले हैं, आ जाओ।
अब तो मेरी बात को ध्यान से समझना, इस पूरे डायग्राम में, एक ही डायग्राम में मैं सारी कहानी समझा दूंगी mollusca की, ठीक है। mollusca कोई बहुत ज्यादा तूफानी फाइलम नहीं है, बड़ा ही आसान फाइलम है, ठीक है, बहुत ज्यादा आसान फाइलम है, इसमें आपको कोई डाउट नहीं होगा, ठीक है। इस पूरे एक डायग्राम में मैं आपको पूरी कहानी समझा दूंगी, ठीक है। देखिए, mollusca की जो बॉडी होती है वो तीन पार्ट में डिवाइडेड होती है। पहला पार्ट है हेड, ठीक है, और दूसरा पार्ट है फुट, ठीक, और तीसरा पार्ट है विसरल, या इसको आप क्या कह सकते हैं, अपना हम्प कह दे, कह देते हैं सीधे इसको अपन लोग हम्प, ठीक, या इसी को हम विसरल मास कह दे देते कह देते हैं, visceral mass. Why it is called as visceral mass? क्योंकि सारे विसरल ऑर्गन बॉडी के अंदर पाए जाने वाले यही रहते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इनके हेड की, ठीक है। पहला जो पार्ट है वो है इनका हेड। ध्यान से देखो, ये पूरा इनका हेड वाला पार्ट है, this is the head part. इनके पास होते हैं एंटीनास। क्या होते हैं भैया? एंटीनास। आप बिल्कुल ध्यान से समझना, तो आपको समझ में आया कि इनकी बॉडी हेड, फुट और विसरल मास, ठीक है। तो ये पहला पार्ट हो गया, किस कलर से लिख दूं? रेड से ही लिख देती हूँ, ठीक है। सो ये इनका पहला पार्ट हो गया, ये इनका दूसरा पार्ट हो गया और ये इनका तीसरा पार्ट हो गया। So body is divided into head, visceral hump and the foot, ठीक है। सब कुछ रब कर दूं, अब ध्यान से समझना होता क्या है, बिल्कुल ध्यान से समझना मेरी बात को जो मैं समझा रही हूं। देखो, इनकी जो बॉडी रहती है, जो विसरल हम्प रहता है, जो कुबड़ रहता है, वो एक मेम्ब्रेन से कवर रहता है, ठीक है। बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, जो इनका विसरल मास रहता है, this is the visceral mass, जो इनका सेंट्रल वाला एरिया दिखाई दे रहा है, ये पूरा area it is the visceral mass, ठीक है। देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है विसरल मास। विसरल मास वो एरिया जहां पे सारे विसरल ऑर्गन रहते हैं। अब बिल्कुल ध्यान से समझेंगे, कोई टेंशन नहीं लेंगे और समझते जाए। अब अगर मैं ये सब मिटा दूं तो क्या आपको ये ग्रीन कलर की एक पाइप लाइक स्ट्रक्चर या कवरिंग दिखाई दे रही है? बोलो। इस कवरिंग को आप कहते हैं मेंटल। ये जो ग्रीन वाला है ना, it is called as mantle. Mental का मतलब ये नहीं पागल, पागल वागल नहीं भैया, ठीक है। तो ये तो समझ में आ गया कि इनकी बॉडी जो है तीन पार्ट में डिवाइडेड है। एक पार्ट क्या है भैया? हेड। दूसरा पार्ट क्या है? फुट। तीसरा है विसरल मास। अब विसरल मास जो उनका कुबड़ है, कुबड़ के ऊपर एक इन्होंने चादर ओढ़ रखी है, ठीक है। वैसे मैं आपको बताऊं, मेंटल का मतलब ही होता है चादर, ठीक है। तो ये अपने शरीर के ऊपर क्या करते हैं? चादर ओढ़ के रखते हैं, समझे, जिसे आप क्या कहते हैं, जिसे आप कहते हैं मेंटल, ठीक है। आप क्या देख रहे हैं कि इन्होंने एक अपने ऊपर एक ग्रीन कलर की चादर ओढ़ रखी है, it is called as mantle, ठीक है। मैं रेड कलर से इसे ड्रॉ कर रही हूं, आप देख सकते हैं, it is called as mantle, okay, ठीक है। अब ये जो मेंटल रहता है, ठीक है, ये जो मेंटल रहता है ये अपने ऊपर, ठीक है, ये जो मेंटल है ये अपने ऊपर एक चीज बनाता है, उस चीज का नाम है कैल्सेरियस, कैलकेरियस, कैल्सेरियस शेल। मेरी बात समझो, पूरे जो इनका कुबड़ है, कुबड़ के ऊपर एक मेम्ब्रेन है, the membrane is called as mantle. Mantle के ऊपर ये एक चीज बनाते हैं जिसका नाम है कैल्सेरियस शेल। समझ में आई बात? तो जो आपको, जो आपको स्नेल दिखता है उसके ऊपर जो शेल रहती है उसके जस्ट नीचे एक लेयर बनती है जिसका नाम है मेंटल, ठीक है। Mantle actually it is made up by the fold of skin present into the snail, ठीक है। नाउ तो अब आप देखेंगे कि शेल बन गई होगी। सो देखिए मेंटल ने शेल बनाई, दिस इज द शेल, ठीक है। तो जो ब्लैक कलर का आपको आउटलाइन दिख रहा है इट इज अ शेल। पर अब आप क्या देख रहे हैं, अब आप ये देख रहे हैं कि इस रेड वाले मेंटल और ऊपर वाले शेल के बीच में, बिल्कुल ध्यान से समझेंगे, इस मेंटल और ऊपर वाले शेल के बीच में एक स्पेस आपको दिखाई दे रहा है। लुक एट दिस स्पेस, मैं जहां डॉट डॉट रख रही हूं इट इज द स्पेस, ठीक है। मैं भी स्पेस को लेबल ना किया हो, मैं कर देती हूं, ठीक है। ये स्पेस आपको दिखाई दे रहा है तो कैल्शियरियस शेल और मेंटल के बीच में, इसे हम लोग कहते हैं मेंटल कैविटी। क्या कहते हैं इसे हम लोग? मेंटल कैविटी, ठीक है। आई बात समझ में? ठीक है। अब आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। अब होता क्या है, बिल्कुल ध्यान समझे, मैं भी अगर अगर दूसरा डायग्राम बना हो तो आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएंगी। देखो आ जाओ, कहाँ पर हैं हम लोग? हम्म, तो अब आप देखो, अगर इसी डायग्राम में देखो कि ये जो स्पेस आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये जो स्पेस आपको दिखाई दे रहा है, यहां से पानी अंदर आता है, यहां से पानी क्या होता है, अंदर आता है, ठीक है, और यहां से पानी अंदर आता है और इसी के मेंटल के पास होते हैं गिल्स। इनके जो गिल्स होते हैं वो होते हैं फेदरी। क्या होते हैं? फेदरी, ठीक है। देखो जस्ट मेंटल के पास, मैं सारा कुछ रब कर दे रही हूं, ये जस्ट ग्रीन वाले स्ट्रक्चर के पास आपको एक फेदरी स्ट्रक्चर दिखाई देगा जिसे आप कहते हैं गिल्स। तो पानी सीधा मेंटल से अंदर आता हुआ अंदर आ गया, यहीं पर गिल्स हैं। पानी क्या लेके आता है? ऑक्सीजन। गिल्स क्या ले लेंगे भैया? ऑक्सीजन। बदले में क्या दे देंगे पानी को? कार्बन डाइऑक्साइड। मेरी बात समझे आप? तो पानी अंदर आया, ठीक है, मेंटल से अंदर आया, विसरल हम्प में आया, पर जैसे ही वो मेंटल से अंदर आया, this is the mantle, green one is the mantle, okay. जैसे ही वो मेंटल से अंदर आया, सबसे पहले उसको क्या मिले? सबसे पहले उसको गिल्स मिले। गिल्स कैसे होते हैं इनके? फेदरी होते हैं, इन्हें आप टिनिडिया कहते हैं, ठीक है। तो गिल्स ने क्या ले लिया? फटाक से पानी का ऑक्सीजन ले लिया, उस पानी को क्या दे दिया? कार्बन डाइऑक्साइड दे दिया, और उसके बाद पूरी बॉडी में सर्कुलेट किया, ठीक है। इतनी बात आपको क्लियर हो गई, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं है। बस अब आगे हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं।
आ जाओ। तो देखो जो चीज अभी मैंने बताई वही लिखी होगी। तो हेड में इनके सेंस ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है, हेड में इनके सेंस ऑर्गन्स होते हैं। दे हैव टेंटिकल्स, ठीक है, ओके। दे हैव, uh, मैं कहूँ कि ऑस्फ्रेडियम, मुझे अभी याद आ गया तो मैं ये भी बता दूं कि इनके पास सेंस ऑर्गन के नाम पर एक स्ट्रक्चर होता है which is called as osphradium. Osphradium जो होता है वो बाहर में जो भी केमिकल चेंजेस हो रहे हैं उनको डिटेक्ट करता है, क्योंकि अगर कोई बदलते हुए एनवायरनमेंट इनके चारों तरफ रहेगा तो ये उस जगह पे रहेंगे तो हो सकता है मर जाएं, तो ये उस जगह से भाग जाते हैं। तो आपको भी पता है कि अगर आपने किसी को मार दिया है तो आपको मारने के लिए उसके दुश्मन आएंगे, उसके दोस्त आएंगे सॉरी, तो आप उस जगह से खिसक लो। तो आपको पता है ना, you have sense organ, you have ability of sense. वैसे ही इनके पास होते हैं ऑस्फ्रेडियम। क्या होते हैं? ऑस्फ्रेडियम, जो इन्हें सेंस दिलाते हैं कि भैया पानी का केमिकल इक्वेशन ये है, अगर यहां रहोगे तो मर जाओगे, इसलिए चल लो यहां से, ठीक है ना। तो इनकी बॉडी जो है वो तीन पार्ट्स में डिवाइड रहती है। सबसे ऊपर इनको दिखता है एक visceral mass which is, which is called as hump और कॉल्ड एज कूबड़, ठीक है। आ गई बात समझ में? नाउ अब देखेंगे आप सब लोग, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, ठीक है। इसके बाद इनके पास होते हैं फुट, ठीक है, जो कि लोकोमोशन में मदद कराते हैं, ठीक है। उसके बाद थिन फ्लैशी फोल्ड और outgrowth of the dorsal body wall covers the body. देखो यहां पर देखो स्किन का ही फोल्ड है मेंटल, ब्लू वाला मेंटल है, ठीक है। तो स्किन जो है वो थोड़ा सा फोल्ड होकर बॉडी को कवर कर लेती है, it is called as mantle, ठीक है। So who made the mantle? The visceral body made the mantle, ठीक है। And who made the calcareous cell? The mantle made the calcareous cell, सीधी बात है, ठीक है। And in between the, uh, in between the actually समझे आप, इतनी बात समझ में आई? सो हु मेड द, अगर मैं, ये मैंने बोला था क्या कि कैल्शियस सेल और मेंटल के बीच का वो होता है, ठीक है। अब आ जाओ। Now this is the mantle cavity. Look at this. This is the mantle cavity. This is the mantle cavity. Mantle cavity में क्या प्रेजेंट होते हैं भैया? गिल्स। मेंटल कैविटी में क्या प्रेजेंट होते हैं? गिल्स। गिल्स कैसे होते हैं? फेदरी लीफ लाइक होते हैं। तो पानी मेंटल कैविटी में आता है, ठीक है, मेंटल कैविटी में आता है और उसके बाद गिल्स को नहला देता है, सीधी बात है ये, ठीक है। नाउ अब समझे बात को, मेंटल और पेलियम होता क्या है, ठीक है। Mantle usually secrete as slimy shell, ठीक है, not slimy, it is limy, limy मतलब कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है। तो मेंटल अपने ऊपर एक शेल बनाता है, ठीक है, मेंटल अपने ऊपर एक शेल बनाता है जिसे हम पेलियम कहते हैं, ठीक है। Mantle make a shell over the, over him और her, it is called as shell, ठीक है। Okay, now the shell is made up of Some proteins and calcium carbonate, ठीक है। तो मेंटल कैविटी फिर से क्लियर करते हैं, ध्यान समझो। सो ब्लू वाला ध्यान से समझो, तो ये हो गया व्हाइट वाला आपका शेल, ठीक है, ये हो गया शेल, और ये ब्लू वाला हो गया आपका मेंटल, ठीक है। मेंटल की लेबलिंग दी होगी कहीं, कहाँ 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 कहाँ। सो ये ब्लू वाला मेंटल है, मैं लिख दे रही हूँ, ठीक है, ये याद रखना, ये मेंटल है, ठीक है। और मेंटल की जो नीचे की एरिया है, this is called as cavity. In between तो नहीं बता दिया मैंने, बता दिया हो तो सुधार लेना, ठीक है। So this is the mantle cavity, और मेंटल कैविटी में सबसे पहले होता है गिल्स, और गिल्स मेंटल कैविटी के अंदर पानी आता है और इस गिल्स को सबसे पहले नहला देता है, ठीक है। नाउ हाँ, so this space is called as बच्चों मेंटल कैविटी, ठीक है, this is called as mantle cavity, ठीक है, जिसमें क्या प्रेजेंट होते हैं, गिल्स। ओके, नाउ अब अपन बात करते हैं किसकी बच्चों, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आ जाओ, फटाफट आ जाओ। तो शेल किससे बना होता है, some proteins and calcium carbonate. Coelom की बात करते हैं हम लोग, आ जाओ। सीलोम जो होता है इनका वो बहुत छोटा होता है, ठीक है, बहुत छोटा। ओके, डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करते हैं हम लोग, शाइजोसिलोम है, ठीक है। डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट होता है। डाइजेस्टिव सिस्टम में इनके पास एक दांत लाइक स्ट्रक्चर होता है, ध्यान ध्यान समझना। डाइजेस्टिव सिस्टम में माउथ के पास, माउथ के पास एक दांत लाइक स्ट्रक्चर होता है। द दांत like structure is called as radula, ठीक है। द दांत like structure is called as radula. Radula is the rasping, radula is the filar organ. तो व्हेनेवर हम, हम फाइलर क्या होता है, इससे आप अपने नाखून सेट करते हो कि नहीं करते हो, अरे बताओ ना, नाखून सेट करते हैं कि नहीं करते हैं? तो ये नाखून सेट करने के काम आता है, ऐसा नहीं है, ठीक है, मजाक कर रही थी। तो इनके बकल कैविटी में एक रैस्पिंग ऑर्गन होता है जिसे हम रेड्यूला कहते हैं। रैस्पिंग का मतलब ये है, रैस्प साउंड होता है, ठीक है। ये क्या करता है कि किसी भी मतलब नुकीला है, किसी भी चीज से अटैच होकर उसको खुरचेगा, समझना बात को, किसी भी किसी भी चीज से अटैच होकर उसको कंटिन्यूअसली खुरचता रहेगा, खुरचता रहेगा, खुरचता रहेगा, खुरचता रहेगा, समझ में आई बात? और खुरच खुरचता रहेगा और फिर उसको खा लेगा। तो rasping organ is the radula, जो कि खुरचने एक फाइलर ऑर्गन है जो कि खुरचने के काम आता है, ठीक है। They have mouth and anus but the anus will open into the mantle cavity, ठीक है। आपको समझ में आया? मेंटल कैविटी देख लेते हैं, एनस का भी पोजीशन देख लो। हाँ, so look at this. So ये है आपको जो ये एरिया दिखाई दे रहा है, it is a mantle cavity, ठीक है। इन दोनों के बीच का स्पेस नहीं है, उसको सुधार लीजिएगा। ये मेंटल कैविटी है, गिल्स भी मेंटल कैविटी में होते हैं और एनस भी मेंटल कैविटी में होता है, ठीक, खुलता है। ये देखो यहाँ पर भी ये है पर्पल वाला एनस है, ठीक है, ये माउथ है, ये पूरा डाइजेस्टिव ट्रैक है इसका।
तो ये हो गया माउथ, माउथ से खाना खाया, खाना क्रॉप में आया, crop is the storage organ, store होने के बाद इधर आया, इधर आया, इधर आया, ठीक है, इधर से थोड़ा सा मिटा भी सकती हूँ मैं। तो खाना इधर आया, इस वाले स्ट्रक्चर में आया, इस वाले स्ट्रक्चर के पास है डाइजेस्टिव ग्लैंड और इस स्ट्रक्चर को आप कहते हैं स्टमक, ठीक है। उसके बाद आया राउंड स्ट्रक्चर में which is called intestine, intestine के बाद आ गया आपका एनस में और एनस से जाकर मेंटल कैविटी में खुल गया, सीधी बात है, और फिर बाहर हो जाएगा। तो ये जो मेंटल कैविटी है ये बेसिकली है क्या? Mantle cavity is the space in between the mantle and in between the head and visceral hump, ठीक है। So mantle cavity is the cavity like structure which is formed by the mantle, ये याद रखना। ये कैसे बनी? ये मेंटल की वजह से ही तो बनी, ठीक है, क्योंकि इस कैविटी को कवर किसने कर लिया? मेंटल ने, तो एक जगह खाली हो गई जिसे आप कहते हैं मेंटल कैविटी, ठीक है। It is not the cavity in between the mantle and the shell, please always remember this, अगर मैंने बोला उसको सुधार लेना, ठीक है। So mantle is the cavity which is formed by the mantle cavity is the cavity formed by the mantle, ठीक है। अगर ये मेंटल इसको कवर करता ही नहीं तो ये कैविटी बनती कैसे? इस कैविटी में होता है आपका ctenidia which is the respiratory organ which is called as gills, और यहीं पर खुलते हैं एनस, तो मतलब कोई भी पानी इधर ही से अंदर आता है और वेस्ट भी यहीं से बाहर जाता है। सो मेंटल कैविटी से चीजों का आदान प्रदान होता है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, okay. Now next thing is, अच्छा तो रेस्पिंग ऑर्गन हो गया अपना। Respiration usually by the gills, ठीक है, usually by the gills. Gills कहां पर ओपन होते हैं? मेंटल कैविटी में ओपन होते हैं। मेंटल कैविटी जो है वहां पर गिल्स ओपन होता है और एनस ओपन होता है। कौन है इसका दूसरा नाम क्या होता है गिल्स का? टिनिडिया। सर्क्यूलेटरी सिस्टम, ठीक है, let's talk about something about the circulatory system, थोड़ा सा अच्छा है, सुनेंगे इसके बारे में। सर्क्यूलेटरी जो सिस्टम होता है mollusca का, बिल्कुल ध्यान से समझना, सर्क्यूलेटरी सिस्टम इनका जनरली ओपन टाइप का है, ठीक है, आई बात समझ में। पर अगर मैं एक्सेप्शन की बात करूं तो जो क्लास सिफेलोपोडा है, ध्यान से समझेंगे, क्लास सिफेलोपोडा जो होती है, बिल्कुल ध्यान से समझेंगे, क्लास सिफेलोपोडा में जो सर्क्यूलेटरी सिस्टम है वो है क्लोज्ड, ठीक है। सर्क्यूलेटरी सिस्टम क्लास सिफेलोपोडा, मैंने आपको बताया कि mollusca की बहुत सारी क्लासेस हैं, उसमें भी क्लास सिफेलोपोडा जो है ना उसका सर्कुलेटरी सिस्टम क्लोज टाइप का, बाकी सबका ओपन टाइप का। तो जनरली हम बोल देते हैं ओपन, पर एक्सेप्शन आपने याद रखना है, class Cephalopoda is the close, ठीक है, जिसके अंदर ऑक्टोपस वगैरह आते हैं, ठीक है। अब अपन मैं आपको बताती हूँ इनका जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है ना बच्चों, बिल्कुल ध्यान से समझियो, ठीक है। इनका जो सर्कुलेटरी सिस्टम में जो हार्ट होता है वो होता है टू चैम्बर्ड, ठीक है। हार्ट कैसा होता है? टू चैम्बर्ड होता है। टू चैम्बर्ड में एक होता है इनके पास ऑरिकल और एक होता है इनके पास वेंट्रिकल, ठीक है।
दूसरा हार्ट के साथ कैरेक्टरिस्टिक्स ये है कि ये मायोजेनिक होता है। अभी तक आर्थ्रोपोडा में मैंने आपको बताया था कि हार्ट न्यूरोजेनिक होता है। न्यूरोजेनिक हार्ट को जनरली कौन कंट्रोल करता है? उनको कंट्रोल करता है आपके न्यूरॉन्स, ठीक है, नर्वस सिस्टम। पर अगर मैंने बोला कि what is the myogenic heart, myogenic heart is the heart which is controlled by the muscles, ठीक है, कंट्रोल्ड बाय द मसल्स। आई बात समझ में? तो ये वो हार्ट होते हैं जो मसल्स के थ्रू कंट्रोल किए जाते हैं। आई बात समझ में? कोई दिक्कत परेशानी? सो, इनका जो हार्ट है वैसे सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा है? ओपन टाइप का। पर क्लास जो आपकी सिफेलोपोडा होती है उसमें कैसा होता है, जिसमें ऑक्टोपस आते हैं, क्लोज टाइप का। इनमें जो हार्ट होता है वो मायोजेनिक है। आर्थ्रोपोडा में आपने क्या पढ़ा था, एनिलिडा में आपने क्या पढ़ा था कि इनके पास जो कहानी है वो न्यूरोजेनिक है, ठीक है, नर्वस सिस्टम से। और मायोजेनिक हार्ट किसके पास होता है? मायोजेनिक हार्ट होता है कॉर्डेट्स के पास, ठीक है। Chordata has a myogenic heart which is controlled by the muscles. Even your heart is also controlled by the muscles too, ठीक है। Now respiratory pigments की बात करेंगे हम लोग। इनका जो ब्लड होता है, ध्यान से समझें, इनका जो ब्लड होता है जनरली वो कैसा दिखाई देता है आपको? ब्लू। कैसा दिखाई देता है? ब्लू। क्योंकि अच्छा अब समझो, ब्लू जो ब्लड होता है उसमें पिगमेंट कौन सा है, आपको दिख रहा है क्या? विजिबल है क्या? यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिख देती हूं मैं, इनका जो ब्लड दिखाई देता है वो होता है ब्लू, ठीक है। ब्लू क्यों होता है? क्योंकि इनके पास जो पिगमेंट है बच्चों वो है हीमोसाइनिन, ठीक है, ओके, कोई दिक्कत? तो इनके पास जो पिगमेंट है वो क्या है भैया? इनके पास जो पिगमेंट है वो है हीमोसाइनिन, ठीक है। हीमोसाइनिन एक कॉपर कंटेनिंग पिगमेंट होता है जो ब्लड को ब्लू कलर प्रोवाइड करता है, ठीक है। अब जिनके पास हीमोसाइनिन होगा भैया उनका ब्लड कैसा दिखाई देगा? उनका ब्लड दिखाई देगा ब्लू। और <coughs> ब्लू जो ब्लड होता है वो होता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है। तो मैडम डीऑक्सीजनेटेड कैसा दिखाई देगा? बेटा जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है ना, ध्यान से समझ लो इनका कैसा होता है। डीऑक्सीजनेटेड जो ब्लड है ना वो इनका कलरलेस होता है, बिल्कुल ध्यान से समझेंगे। तो सर्कुलेटरी सिस्टम आपको क्लियर हुआ मैंने क्या बताया? इनका जो हार्ट होता है टू चैम्बर होता है, इनका जो हार्ट है वो मायोजेनिक हार्ट है जैसा कि ह्यूमन बीइंग का होता है। इनके हार्ट में एक ऑरिकल और एक वेंट्रिकल होता है। इनके हार्ट का हार्ट जो आपका ब्लड होता है वो ब्लू कलर का होता है क्योंकि इसमें हीमोसाइनिन होता है। हीमोसाइनिन एक कॉपर कंटेनिंग ब्लड ग्रुप है, ब्लड होता है। इनका जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो कलरलेस होता है। इस चीज को आपने याद रखना है। So this is all about the general characteristics of mollusca, some general characteristics of the mollusca. In the next class I will tell you more about this. So I hope you learn and enjoy the video. Next class में मेंटल कैविटी ये सारी चीजें एक बार और रिवाइज करवा दूंगा, टेंशन नहीं लो। So see you in the next class. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए और वीडियोस देखते रहिए। Thank you so much.